Hello friends, this is Neha here and welcome to our YouTube channel BHU Pathshala. DAILY DOSE को कंटिन्यू करते हुए ये हमारी नेक्स्ट वीडियो है एंड इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंट इंडियन नेशनल कांग्रेस के अधिवेशन। वेल, आपको पता है इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना 1885 में हुई और इसका जो आपका फर्स्ट अधिवेशन है वो है 1885 का कांग्रेस अधिवेशन। ये मुंबई में किया गया एंड अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बनर्जी जी थे और इसमें 72 लोगों ने पार्टिसिपेट किया। वेल, मैंने आपको बताया ए ओ ह्यूम, इन्होंने इसकी स्थापना के वक्त नाम रखा था Indian National Union. Then Dadabhai Naoroji, इनके सजेशन के अकॉर्डिंग इसका नाम चेंज करके इंडियन नेशनल कांग्रेस कर दिया गया। ओके, ध्यान रखना है। वेल, सेकेंड 1886 कांग्रेस का अधिवेशन कोलकाता में किया गया, अध्यक्ष दादा भाई नौरोजी थे। नेक्स्ट 1887 का कांग्रेस अधिवेशन मद्रास में किया गया, अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब। ध्यान रखेंगे बदरुद्दीन तैयब कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष बने, मुस्लिम अध्यक्ष। 1888 का कांग्रेस अधिवेशन इलाहाबाद में किया गया, अध्यक्ष जॉर्ज यूल। ये आपको याद रखना है, फर्स्ट अंग्रेज अध्यक्ष बने इंडियन नेशनल कांग्रेस के। 1896 का कांग्रेस अधिवेशन कोलकाता में, अध्यक्ष रहीमतुल्ला सयानी। ध्यान रखेंगे 1896 के सत्र में पहली बार राष्ट्रगीत वंदे मातरम का गायन किया गया। 1905 का कांग्रेस अधिवेशन वीएनएस वाराणसी में हुआ, अध्यक्ष गोपाल कृष्ण गोखले, और इस अधिवेशन में ही स्वदेशी आंदोलन का समर्थन हुआ। 1906 का कांग्रेस अधिवेशन कोलकाता में किया गया, अध्यक्ष दादा भाई नौरोजी। और इस अधिवेशन में आपको याद रखना है कि इसी अधिवेशन में फर्स्ट टाइम स्वराज वर्ड का प्रयोग किया गया। आपसे क्वेश्चन डायरेक्ट बन सकता है, इंडियन नेशनल कांग्रेस के किस अधिवेशन में स्वराज वर्ड का यूज किया गया? 1906 का जो कांग्रेस अधिवेशन हुआ उसमें। 907 का कांग्रेस अधिवेशन सूरत में हुआ, अध्यक्ष रास बिहारी घोष। इस अधिवेशन में कांग्रेस का विभाजन हो जाता है, ध्यान रखेंगे 1907 का कांग्रेस अधिवेशन में। 911 का कांग्रेस अधिवेशन कलकत्ता में हुआ, अध्यक्ष विशन नारायण दत्त जी रहे। और आपको ध्यान रखना है 1911 के सत्र में पहली बार जनगण मन का गान किया गया था। 1916 का कांग्रेस अधिवेशन लखनऊ में किया गया, अध्यक्ष अम्बी अंबिक चरण मजमूदार जी थे। ओके, और आपको ध्यान रखना है इसी सत्र में नरम दल और गरम दल, आपने पढ़ा होगा ऑफ कोर्स, नरम दल और गरम दल ये एक हुए। अगर आपको नरम दल और गरम दल के बारे में कुछ जानकारी है आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए, जरा देखते हैं आपकी पढ़ाई कैसी चल रही है। 1917 का कांग्रेस अधिवेशन कोलकाता में किया गया, अध्यक्ष एनी बेसेंट जी। याद रखेंगे कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट जी हैं।
1919 का कांग्रेस अधिवेशन अमृतसर में हुआ और यहाँ पर अध्यक्ष थे मोतीलाल नेहरू जी। 1920 का कांग्रेस अधिवेशन ये नागपुर में हुआ आपका, अध्यक्ष वीर राघवाचारी जी। और आपको याद रखना है 1920 के कांग्रेस अधिवेशन में ही असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव पारित हुआ था। नेक्स्ट 1924 का कांग्रेस अधिवेशन ये बेलगांव में हुआ, ठीक है, अध्यक्ष महात्मा गांधी जी रहे इस वक्त। 1929 का कांग्रेस अधिवेशन लाहौर में हुआ, अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू जी रहे। और याद रखना है आपको, इस अधिवेशन में ही कंप्लीटली पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया गया था, ठीक है। और हाँ, मोस्ट Important पॉइंट मैंने लेफ्ट कर दिया। 26 जनवरी 1930 को स्वतंत्रता दिवस मनाने का निश्चय किया गया इसी अधिवेशन में। कौन सा अधिवेशन है ये आपको ध्यान रखना है, 1929 का कांग्रेस अधिवेशन। 1931 का कांग्रेस अधिवेशन कराची, अध्यक्ष वल्लभ भाई पटेल। इस अधिवेशन में मौलिक अधिकार संबंधी प्रस्ताव पारित किया गया। ये पॉइंट आप याद रखेंगे इस अधिवेशन से रिलेटेड। इस अधिवेशन में गांधी जी ने कहा था, गांधी मर सकते हैं परंतु गांधीवाद नहीं, ध्यान रखना है। 1936 का कांग्रेस अधिवेशन लखनऊ में हुआ, अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू जी रहे। 1937 का कांग्रेस अधिवेशन फैजपुर, अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू जी रहे। और आपको याद रखना है फैजपुर गांव का नाम है, यही एक ऐसा है जो कि आपका गांव में हुआ है कांग्रेस का अधिवेशन। 938 का कांग्रेस अधिवेशन हरिपुरा गुजरात, अध्यक्ष सुभाष चंद्र बोस जी। 1939 का कांग्रेस अधिवेशन ये आपका त्रिपुरी में हुआ, जबलपुर मध्य प्रदेश में पड़ता है, अध्यक्ष सुभाष चंद्र बोस जी रहे। वेल नेक्स्ट है हमारा 1940 का कांग्रेस अधिवेशन, ये रामगढ़ में हुआ, अध्यक्ष अब्दुल कलाम आजाद जी थे, ठीक है। आपको याद रखना है ये जो है ये सबसे लंबे समय तक कांग्रेस के अध्यक्ष रहे 1940 से 1945 तक। नेक्स्ट हमारा है 1947 का कांग्रेस अधिवेशन और इस वक्त अध्यक्ष थे जे बी कृपलानी जी। स्वतंत्रता के समय इंडियन नेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? जे बी कृपलानी जी। होप आपको वीडियो समझ में आ गई होगी। Short है बट Important है। कमेंट सेक्शन में आप एक बार लिख सकते हो, मुझे अच्छा लगेगा। ओके बाय बाय, मुस्कुराते रहिए। Short है बट Important है।